हिमाचल विधानसभा के लिए पोलिंग शुरू हो गई है। काफी दिलचस्प चुनाव है। BJP रिवाज बदलने की बात कर रही है और Congress राज। हमारे साथ Vikramaditya Singh हैं जो कि शिमला ग्रामीण से मौजूदा विधायक भी हैं, कैंडिडेट भी हैं, स्वर्गीय वीरभद्र सिंह जी के बेटे हैं, कई बार के मुख्यमंत्री और स्टार प्रचारक भी रहे और काफी दारमदार भी रहा इनके ऊपर Congress के प्रचार का। आ, वोटिंग शुरू हो गई है, क्या उम्मीदें हैं आपको?
उम्मीदें केवल <clears throat> हमको ही नहीं मगर पूरे प्रदेश के लोगों को है। और ये चुनाव Congress पार्टी ने नहीं लड़ा है, ये चुनाव प्रदेश की सत्तर लाख मतदाताओं ने लड़ा है, एक बदलाव के लिए लड़ा है, नई ऊर्जा के लिए लड़ा है, नए रोज़गार के लिए लड़ा है, महिलाओं को सशक्त करने के लिए लड़ा है, कर्मचारियों को ओपीएस दिलाने के लिए लड़ा है, बागवान किसानों को अपनी आय दुगनी करने के लिए जो हमने बातें कही हैं उसके लिए लड़ा है। हर वर्ग की आवाज़ को हमने इन चुनावों में मजबूत किया है और जो ओवरवेलमिंग रिस्पांस पूरे प्रदेश में हमको देखने को मिला है वो इस चीज़ को दर्शाता है कि Congress पार्टी वापस वापस ही नहीं आ रही है, मगर ज़बरदस्त तरीके से एक सुनामी की तरीके से वापस आ रही है। और आज जो है वो हमारा हमारी पोलिंग डेट है। मुझे पूरा विश्वास है कि Congress पार्टी के मतदाता एक बदलाव के साथ, क्योंकि जो ये सरकार पिछले पाँच साल रही है प्रदेश के अंदर, ये अपने वादों को पूरा करने में पूरी तरीके से असमर्थ रही है। और सबसे बड़ी बात है कि इनडिसाइसिवनेस जो है इस सरकार का हॉलमार्क रहा है। सुबह लिए हुए फैसले शाम को बदल दिए जाते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट जो होती है उसमें जो लीडर होता है उनका डिसाइसिवनेस, स्ट्रॉन्ग लीडरशिप जो है वो प्रदेश के सब लोग चाहते हैं और वो ये सरकार जो है पूरे तरीके से देने में नाकाम रही है।
BJP ने बहुत हाई प्रोफाइल कैंपेन रखा है यहाँ पे। प्रधानमंत्री मोदी ने पांच रैलियां की, नड्डा जी ने पचास से ज़्यादा रैलियां की, अमित शाह जी ने बीस रैलियां की, योगी आदित्यनाथ ने ज़बरदस्त रैलियां की, निर्मला सीतारमन, BJP ने पूरी मशीनरी लगा दी। तो BJP के इतने हाई प्रोफाइल कैंपेन के सामने आपका कैंपेन बहुत लोकलाइज रहा। खड़गे साहब आए आपके यहाँ, रैली भी की उन्होंने, हमने वो कवर भी की थी, लेकिन Congress का वो सेंट्रल लीडरशिप का वो अग्रेसिव कैंपेन यहाँ नजर नहीं आया प्रियंका के अलावा।
देखिए, ऐसा है, हिमाचल में मैंने मैं तो डे वन से कह रहा हूँ कि हिमाचल जो है चुनाव लड़ रहा है, हिमाचलियत के ऊपर चुनाव लड़ा जा रहा है और हिमाचल के लोग इस चुनाव को लड़ रहे हैं। उसमें जितना मर्जी पीआर मैनेजमेंट कर लें, करोड़ों की रैलियां करवा लें, प्रधानमंत्री जी आएँ। मैंने डे वन पे भी कहा था कि हम प्रधानमंत्री जी का बहुत मान सम्मान करते हैं, वो हमारे भी प्रधानमंत्री है, मगर उन्होंने पाँच साल में प्रदेश को क्या दिया? डबल इंजन की बातें हुई, ना नेशनल हाईवे बने, ना एयरपोर्ट बना, ना ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट बना, ड्रग पार्क पार्क जो ड्रग पार्क की बात करते हैं, उसका भी मात्र एमओयू हुआ, आधे अधूरे एम्स का उद्घाटन करके चले गए। तीन तीन मेडिकल कॉलेजेस तीनों हमारे समय में, यूपीए के समय में आए थे जब गुलाम नबी आज़ाद हेल्थ मिनिस्टर थे। तो कौन से कार्य इन्होंने प्रदेश के लिए किए? मुख्य यहाँ पे आकर केवल ये कहना कि ये मेरा दूसरा घर है और मैं यहाँ की मंडी की सेपू बड़ी खाता हूँ या सिड्डू खाता हूँ, ठीक है, वो आए, मगर ये चुनाव जो है वो प्रदेश सरकार की कार्यप्रणाली पर लड़ा गया है और प्रदेश की जनता बहुत सियाणी है, वो जानती हैं कि ये चुनाव मुख्यमंत्री और प्रदेश सरकार की कार्यप्रणाली पर लड़ा जाएगा और अगले पाँच साल जो यहाँ के लोकलाइज्ड इश्यूज़ है उसके ऊपर काम होना है, जो यहाँ से सचिवालय से होंगे। मोदी जी हर काम करने थोड़ी आएंगे, अब नलका लगाने के लिए या सड़क बनाने के लिए प्रधानमंत्री तो नहीं आएंगे।
आपकी उम्र सिर्फ 33 इयर्स है और हमने आपका देखा है यहाँ बहुत पॉपुलर हैं आप। अच्छा, इस बार 33 साल की उम्र में पिताजी थे, पिछली बार आपके वीरभद्र जी थे, तो काफ़ी उनका मार्गदर्शन रहा। इस बार आपकी मदर पीसीसी हैं, लेकिन आ, कहीं ना कहीं आपको वैक्यूम तो लग रहा होगा। इसके अलावा क्या लगा लोगों से इतनी मोहब्बत, आप बहुत पॉपुलर है, आप हर जगह हर कोई आपसे सेल्फी लेना चाहता है, इस रिस्पॉन्स पर आप क्या कहेंगे?
नहीं तो लोगों का प्यार है जो हम आगे बढ़ रहे हैं, सच्चाई के साथ आगे बढ़ रहे हैं। जो मेरे पिताजी आज इस दुनिया में नहीं है, मगर उनका जो कमाया हुआ एक प्यार है लोगों का, that is always there. And जैसे मैंने कहा था कि he continues to rule the hearts of the people and he continues to live in the hearts and mind of the people of the state even today. तो हम मिलकर आगे चल रहे हैं, उनके दिखाए हुए रास्ते पे आगे चल रहे हैं और जो उनके प्रिंसिपल्स है, जो उनके सिद्धांत है कि हम I always believe in calling a spade a spade, सही का समर्थन और गलत का विरोध करने में मैं विश्वास रखता हूँ।
हम्म।
तो लोगों को ये चीज़ पसंद भी आती है और लोग उस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं। इसीलिए जहाँ पर भी हम जाते हैं ईश्वर के आशीर्वाद के साथ ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स लोगों का मिलता है। उसके लिए मैं उनका धन्यवाद करूंगा और उनकी जो अभिलाषाएं हैं उनको आने वाले समय में पूरा करने का भी पूरा प्रयास करूंगा।
ये थे हमारे साथ 33 साल के राजा Vikramaditya Singh, जो कि दोबारा मैदान में है और काफ़ी उम्मीद है, स्टार प्रचारक रहे हैं Congress की, तो पूरे Congress के कैंपेन में भी उनका बहुत बड़ा रोल रहा है। फिलहाल मतदान हो रहे हैं, अब 8 तारीख को पता चलेगा कि पलड़ा किसका भारी होता है। सहयोगी अशोक महाले के साथ शिमला से Saurabh Shukla, NDTV इंडिया।